कामना परिवार में डिग्गी का अरबी जो महिलां है वो अपने अपने बंधनवार यहां से एक इक शुब कामना परिवार की आ जायर अपने अपने बंधनवार को लेके तयार रहे यहां सब को एक सांथ खड़ा किया जाएगा और एक सांथ सब कि लिज आएगी फोटो और उसमें से फिर ये लोग चैन करेंगे कि किसको प्रथम्दुतीत रती करना है हो गया है हो गया है जो भी है और लास्ट में सब को इखटा खड़ा गिया जाएगा ठीक है चलिए एक भीलवड़ा से ही भीलवड़ा से जो भग गनाये हैं पुझे मातर जी को करना चाह रहे है भीलवड़ा वाले वीद वह प्रवास के लिए फोल भीलवड़ा वाले सी किसी सीथा से आजाई सब आज Bach हमके साइरिया, तुमके साइरिया, आज यहां सब भर्ट के सरिया, इसरिया के बरिया, आज हमर रंग उतक चंदनेत, बुले पुष्पेके, चरुस दीपस, दूप फलार्वेके, तवले मंगले, गाने रवाकुले, जीनगरे माताजी महाम्यजे, ओम्री परंपुझे सस्ति पुष्विर्मा सजी से संग, बिल्वाडा में विराज माने तु अर्गम निर्पांती स्वा सुनलो, सुनलो जी माताजी मां तियार जी जिल्वारा ले जादा की माा के मन में जै चोरी सुनलो, सुनलो जी आताजी मा की एक और जी मां की एक आरी जी दिलवाणाल जादा की मांक मन में जेखीगी जन में पर्णयों पुड़ो फेर करी तई आरी कुड़ कुड़ चाल्या साथ में तार वे गई माया सारी असलो सुलो जी माता जी हां की एक आरी जी दिलवाणाले जादा की माता मन में जेखीगी बिलवाणाले जादा की माता मन में जेखीगी आपा की भी मर्जी चल रही है थोड़ी थोड़ी चलिए आप लोग अपने अपने अपका भाव मैंने देख लिया है और बहुत दुनों से देख मी रही हूँ बहुत दुनों से देख मी रही हूँ कि आपकी बहुत इच्छा है कि मैं भीलवाणाले आऊँ जैसी बगवाण की व क्या कहते हैं आप आप छाहाय है। ओम लेखन से वो विभीन परकार के चीतर बनाते हैं मेरा उनसे निवेदन की आज दो चीतर बना कर लाएं परभवना करी उसकी कल्पना आज तो कोटा में से चत्रमास हुआ नहीं इतनी परभवना कोटा में माता जी करके गई आज उसी की देन है कि जब माता जी कोटा से चली और यहाँ जाजपूर आके गाड़ी रुख गई जब माता जी जाजपूर थी तो एक का एक परतिमा का निकलना हुआ मुनिश्ट नुवत मगवान का चमत का रेसा हुआ कि भुगर्ब से परतिमा निकली माता जी यहाँ थी विराजमान थी देवली में तो माता जी से यही निवेदिन किया कि माता जी जाजपूर का नाम कहीं भी नहीं है कोई जानता नहीं था कि जाजपूर क्या है मन कि माता जी आप यहीं चत्रमास करो मैंने सबसे पहले निवेदिन किया था माता जी को याद है मैंने सबसे पहले निवेद निक्या था कि माता जी आपका चुत्रमास जाजपूर में होना चीए और ऐसा सित्र बनना चीए कि देश वाले याद करें में चैनल से कम जुड़ा हूं माता जी से ज्यादा जुड़ा हूं चैनल से मेरे को कोई ज्यादा वो नहीं है चैनल तो आते रहते हैं जब माता जी कोटा में दी जब चैनल में माता जी नहीं आती थी मैंने माता जी का माता जी आपके इतने सुंदर इतने अच्छे परोचन ह चंटा लाला ही था आपके परोचन सुन ना को, मताजी ने मना कर दिया, मैं नहीं, मेरे लुच से कोई मतलब नहीं, मेरे लुचे लुचे में आज में लुचे बात्वा लकार क MEण ऐसी साल प्रे शेंदल पर ने खीरती हो, उसके बाद दर्म परभावना के सेत्र में काभी चैनल आए मैं स्वागत करता हूँ सभी चैनलों का क्योंकि ये जेन धर्म की परभावना के अंग है चैनल जेन धर्म की परभावना के अंग है आज सभी दर्मों के चैनल है मैं चाहता हूँ जेहंद्रम के भी ज़्यादा चैनलों अपने जेहंद्रम की प्रभावना जंजन तक पहुँचे यही चैनलों का अपना उद्देश से है इसे ज़्यादा कोई उद्देश से नहीं है माता जी को बोला कि माता जी एक सेत्र बनना चीए आज जब माता जी यह आपे आई थी एक कमरा बना के माता जी यहां पर इधर सिमेंट पड़ी थी इधर माता जी बेटी थी हम लोग तो कोटा से काफी लोग सबी आते थे वो द्रस से मेरे को याद है जब इधर सिमेंट और इधर माता जी बेटी है आज माता जी की हिम्मत है अपन तो एक साध्ने ह इसका रूप देखने के लिए माता जी ने बैचाता अ कि लीए कर्णा जी सकती है कि इतना भवे जिनाले बन रहा है में कहता हूँ देस्वास होचे के सभी का इसमे स्योग होना चीने एक तीर स्योग को एक अर दस हेसा आवान करता हूँ मैं चे wobना जाए में हैं ज्यादा स्यद्य और 2020 में माता जी इसका पंसिक्षकी लानम तो होगा ज्यों मैने कुए रॹा ट्रोंगे जाजपर वालन वह वह ज्हां पीछे लगे थे बिनोज जी बोले नहीं माता जी आपको करना है आप करो यहां चतुरमास मेरा थोड़ा सा मन बना इनके कहने से बना था हाला कि छोड़ा सा गाव है मैं डेड़ महीना रह चुकी थी यहां पर इसलिए मेरा मन था कि चलो चतुरमास बाहर कर लूँगे फिर बाद में अदिन लगेगा तो आजाओंगी ऐसी मेरी भावना थी चतुरमास छोटा सा गाव है चालिस घर की समाज है डेड़ दू महीने मैं पहले रह चुकी हूँ अभी कितनी सेवा करेंगे मेरी चार महीने लंब में समय तक तो इसलिए मेरा मन्था की चलो में बाहर कर लेती हूँ लेकिन जब बिनोच्ची बोले नहीं माता जी आप करो तो दूसरे साल मैंने पूछा आप कहा करूँ बोले आप भी यहीं करो तो तीसरे साल पूछा ही नहीं मैंने का फिर कहेंगे यहीं करो करना ही आई है माता जी सेत्र को आपकी जुरुत है और सेत्र बिल्कुल उचाईयों पर है और मेरा निवेजनव माता जी कोटा से आज 11 बसें आई हमारे आपके सानित अशिरवात के लिए तो मैं सभी कोटावाश्यों की तरफ से हमारे राजमाजी पाटोदी साब बेटे हैं, रिते जी अनील जी ठोड़ा सारे इश्रावा की बेटे हैं कि माता जी कोटा के लिए एक बार जरूर आपकी चरंड परें ऐसी हमारी सबकी बहुना है, अभी लाचा है कि माता जी ये बिनो जी ये बात तो मुझे कुछ जच नहीं रही है आपने कहा कि 2020 में पंच करने आणा और मैं कोटा जाओंगी तो कैसे होगा फिर माता जी कोटा जयदा धूर नहीं है 90 किलोमेटर है 100 किलोमेटर पता है वापस जाके आ सकती हो आप धर्म परभावना के लिए सब जगे इस मंदरी की धर्म परभावना के लिए सब जगे विच्छन करें चलो आपने बैट करके एक मीटिंग करेंगे पहले सारे कोटा वालों को बुलाएंगे शाहपुरा वालों को बुलाएंगे भीलवारा वालों को बुलाएंगे कोटडी वालों को बुलाएंगे साबर, करना उनको भी बुलाना उस मीटिंग में साहरनपुर वालों को ने एक सुत्र दिया है हम लोगों को कि यदि माता जी से कोई बात मनवानिया तो विनौत बात कर ले माता जी मैं तो चोटा सा सरवक हूँ ये आपका अचिरवाद है कि आप इतना आने वाली पांच जनवरी को सन्य औमवस्या है। आने वाली पांच जनवरी को नव वर्स का आगाज होगा बड़े वापा के मस्त का विशेक के साथ में तो मैं ज़्वी जाहजपुर वालो की ओर से पुरी चेत्र कमेटर की ओर से निविधन करता हूँ मादा जी आपके सानिते में बड़े बावा का मस्तका भी से कहीं परो पांच जनवरी को सनिय मावस्या है मैं दो दो चेनल के माद्यम से लाकू भग देख रही है और सभी से में निवेदन कर रहा हूँ आने वाली पांच जनवरी सनिय मावस्या के दिन आप जहाद्पुर पदारे और भूगर्ब से प्रक्तिता तीसरी कारी वड़े बावा के मस्तक पर एक कलस करे या करवाए अपने परिवार के और से पुझे गुरुमा का असानिते हमें जरूर मिलेगा देखिए आप सभी लोग तो यहाँ उपस्तित हैं ही और वो लाखों लोग जो टीवी के माध्यम से पारेश चेनल और महवीरा चेनल के माध्यम से उस घड़ी का इंतिजार कर रहे हैं जो स्वस्ति ग्यानावली परतियोगिता के परिणाम हैं कि कब वो परिणाम आएं और कब हम सुनें और वो घड़ी आ गई है मैं यहाँ से अलाउंस करते हूं स्वस्ति ग्यानावली परतियोगिता के परिणामों को उससे पहले चाड़ लाइन माजिनवानी की चर्णों में अतिशिकारी मोनी सुरुनात भगवानी की चर्णों में सबसे पहली माजिनवानी के मंगल में गाने कीजे हो फिर भगवानी के अतिशे की और उससे हुए कल आने कीजे हो जिनकी स्वरूप को देवतरस्ते ऐसे अनोखे माहाने कीजे हो और क्या कहेंगे मुनी सुरुनात भगवानी के लिए दोनों हातों को उठाते हुए आओ हम सब मिलकर बोले मुनी सुरुत भगवानी कीजे हो और आप सबी भगतों का इतना पुन्य की आप यहाँ आज उपस्तित हुए यह आपके पुन्य का ही फल है और आप सभी की तरफ से समर्पित चार्णाईने पूजे मातजी के श्रीचर्णों में जिसका भाग्य हो सुन्दर उसे नर्जन्म मिलता है जिनोंने पुन्य जोड़े हो उने जिन धर्म मिलता है मगर कुछ लोग ही जग में निराले होते हैं सबसे जिनी दुनिया में आकरिके गुरू का संग मिलता है बुलिप्रम्विदुशिले की कारे कशिरो मनी गुरुमा स्वस्ति भूशिर मातजी की और अभी आप ध्यान से सुनिएगा सबसे पहले स्वस्ति ग्यानावली पृतियोगिता ये पृतियोगिता 285 नंबर की थी 285 जिसमें से प्रथम इस्थान प्राप्त किया है शिरी मती सरोज जैन वाइफ विमल कुमार जैन दिल्ली जोड़तार तालियो से इनका स्वागत अगर वो यहाँ उपस्तित हैं तुमंच पर आजाईए नहीं तो यहीं से उनकी चर्णों में तालियो से उनका स्वागत चलिए दुतिय स्थान प्राप्त किया है शिरी मती मेघा जैन वाइफ ओफ सचीन जैन मेरट इनके 274 यानी 274 नंबर है जोड़तार तालियो से हम तालियो बचा करतों नुमोदना करही सकते हैं दिल्ली जोर्डार तालियों से स्वगत शिरीमती रूची जैन वाइफ अनुच कुमार जैन शंकर नगर दिल्ली अगर मेरे आवाज सुन रहे हूं टीवी के माध्यम से यह मंच के माध्यम से यहां आजाए अन्यथा उन्हें सुचित कर दिया जाएगा उसके बाद 10 Consolation Prize में परतियोग तो तो हमारे पास 200 से 300 आई थी जिसमें से हमने 1st से किन 3rd और 10 Consolation Prize का स्रेन किया है वो 10 नामन, 10 नाम में यहां से बोल रही हूँ पहला नाम शोरिय जैन, नितेश जैन, दिल्ली शोरिय जैन, नितेश जैन, दिल्ली दूशर नाम प्रगती जैन, वाइफ ओफ हेमंत जैन, खरगोन मध्यप्रदेश उसके बाद सची जैन, वाइफ ओफ तरश्यन जैन, दिल्ली सची जैन, वाइफ ओफ तरश्यन जैन, दिल्ली सुनीत जैन, वाइफ ओफ शुभाज जैन, बडोत उसके बाद शुष्मा जैन राजगेट दिल्ली उसके बाद विभा जैन डोटर ओफ वकील चिन जैन बड़ोत उत्तर प्रदेश शिरीमती पिंकी जैन वाइप ओफ देवेंद्र कुमार जैन बड़ोत उसके बाद शिरीमती गोरी जेन, वाइफ ओफ सचीन कुमार जेन, बडोध शिरीमती भावना जेन, वाइफ ओफ नितीन कुमार जेन, दिल्ली शिरी अतुल जेन, फरीदयबाद, हर्याणा बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन सभी का और इसके बाद, आज ही जो पूची मतची के 49-49 आवतरन दिवस पर एक स्वस्तिक काड़ परतियोगते का आयोजन रखा गया था बहुत सुंदर सुंदर काड़ आप लोग यहां सजा कर लाए हैं हमें चेन करने में बहुत सुंदर सुंदर काड़ आप लोगों यहां सजाए हैं जिसका चेन करने में हमें थोड़ी सी कठनाई हुई है लेकिन फर्स से किंठर हमें करना पड़ता है सबसे पहले तिर्तिय थर्ड प्राइस के लिए हम अंत्रिंड कर रही हूँ सर्वार बार नहीं आए समय हाथों से निकला जाए यह अब सर्वार बार नहीं आए समय हाथों से निकला जाए ओ भैया जरां बश्ति करना रे कर दो कर दो पारस प्यारो लागे यबुले स्वर प्यारो लागे आगे बागरी जाल्या में रस्ता कया भुल्या पारस जी में तो रस्ता कया पावाँगा पावाँगल में तो रस्ता कया पावाँगा प्यारी प्यारी लागे गुरु माजे प्यारे लागे शुब कामने परिवार शाखा जामोली इनके साथ ही है जामोली वाले इसके पाथ जो भी शाखा है वो सब एक शाथ आ जाए हमारी पाथ समय का अभाव है शुब कामने परिवार शाखा जामोली भी इसमें है शुब कामने परिवार जामोली के वार से ग्यारा सो रुपे इस छेत्र को परदान किये बहुत-बहुत स्वागत अभिनंदन बहुत बढ़िया जामोली वाले आए जो भी लग्किड्रा कोपन लेना चाहे वो ले सकता है देखिए मात्र दो मिनिट में लग्किड्रा निकल रहा है यहां से 21 रुपे छेत्र को समर्पेत कोठ रिजियन समाज की तरप से बहुत-बहुत स्वागत अभिनंदन आया मंगली देन मंगली अबसए ओर अब यह रहा है यह रहा है चलिए और फर्स्ट प्राइज के लिए अमन्तित करती हो केकड़ी गुरुप को बहुत सुन्दर कार इनके द्वरा बरनाया हुआ केकड़ी गुरुप आजाए फर्स्ट प्राइज प्रथम इस्थान इनोंने प्राप्त किया है केकड़ी गुरुप आजाए पुजी मातेजी मैं केकडी की सभी सदस्द्शाओ को मंच की तरफ आमंत्री तत्यूकि वह जहां भी है मंच की तरफ आ जाए केकडी की सभी सदस्द्शाओं ना अब इसकी बाद 10 कॉंशलिशन प्राइज काड की सेकिंड वाले आजाएं शिरीमती मोनिका सेथी शाहपुरा शाहपुरा वाले आजाएं शिरीमती मोनिका सेथी चलिए आप लोग जगा खाली कर दे शाहपुरा वाले आजाएं सबको मत बुलाओ अब शाहपूरा वाले आजाएं देखिए आप मंच खाली कर दीजे मेरा मन है कि जितने भी बंदन्वार बना के लाए हैं सबको एक साथ खड़ा किया जाए आप आजाएं उसके बाद दस कॉंशिलेशन प्राइज स्वस्ति काड़ परतियों कि तके थड़वाले आजाएं प्रतिक्षप रिड़न जीन जहाजपुर मंच खाली कर दीजिए आपसी अनुरोध है मंच खाली कर दीजिए ताकि दूसरी लोग भी आगर अपना पुरुषकार प्राप्त कर ले अब देखी दस कॉंचुलिशन प्राइज में मैं अमंत्रित करती हूँ पहला नाम श्री विरेंद्र कुमार जी जेन सूरीनगर दिल्ली विरेंद्र कुमार जी जेन सूरीनगर दिल्ली यहाँ उपस्तित है आजाए पूर्जय माते जी से अश्रिवत प्राप्त करें इसके बाद आजाए शिरीमति प्रियंक जेन जहाजपूर शिरीमति प्रियंक जेन जहाजपूर आजाए चली प्रियंक जेन की बाद अमंतित करी हूँ कुमारी निधी जेन जहाजपूर कुमारी निधी जेन जहाजपूर आजाए और नमंजेन सनोफ जीतु जेन जहाजपूर आजाए नमंजेन सनोफ जीतु जेन जहाजपूर आजाए नमंजेन आजाए नमंजेन सीमा जेन जहाजपूर आजाए इसके बाद शिरिमती नेहा जेन डोटर ओफ सुनील कुमार जेन कुरावली वो आजाए उनके फाजपूर आजाए वो यहाँ उपस्तिद नहीं है इसके बाद आजाए नमीता जेन बसंत बिहार कोटा आजाए नंदनी जेन शहापूरा शिरिमती उशत आई परतवाडा सुहानी जेन जहाजपूर सुहानी जेन जहाजपूर खुश्बु जेन देवली खुश्बु जेन देवली आजाए नमीता जेन आजाए बसंत बिहार कोटा से उपर आजाए माता जी से आशिरवाद प्राप्त करें इन्होंने काड बनाए था सुरेंदर जी से मैं अनुरोद करूँगा कि किरप्या वो सिगरता से माइक के पास आए और जो सुपकौना परिवार के पुरुषकार यहां पर अभी हमें देने हैं हमारी साखाएं इंतियार कर रही हैं उनको पुरुषकार दिलवाएं साथी मैं यह भी कहना चाहूंगा कि जो साखाएं अभी हमारे वाट्सेप गुरुप से नहीं जुड़ी हैं तो किर्पिया वो वाट्सेप पे अपने समाचार नियमित रूप से दें क्योंकि एक मुख्य अधार बनता है आपको पुरुषक्रित करने का वाट्सेप पे जो साखाएं अपने नियमित समाचार बेशती हैं उनका निश्चित रूप से नाम आगे बढ़ता है पुरुषकार के लिए तो आगे से अपना ध्यान रखें सभी अपने कारेकरमों की सूचना वाटसेप पर हमें जरूर दें और जिनके सहुजग चेंज हुए हैं वह अपने सहुजग बदलने की सूचना भी किरपया में जरूर दें किरपया सभी लोग हमसे निरंतर संपर्क बनाए रखें देखें है कि ए आज कारेकर मी झाण बनवार के जी मैघे से रहुए है वहए बनान वाहर पंदलने मंसेटीचा मी तो ने चाना रहे सब कहारी अगंग हुश्प आकलस के बहुक्स नहीँ आती सुन्दर ए लकई DR वाल ए शयक्रवस जैपूर कर दिनों में रवी वार का से हाओं बैया बैये दिनो में रवी वार का संस्थाओं में शुबकामना पडिवार का और आज की परतियोगतों में बंदर वार का बडा ही महत्व है आज का जो कारेक्राम इतना व्यवस्तित रूप से स्वस्तिदाम मंदी निर्मान समीति की और से यहां पर आयोजी तरहा उसके लिए हम लगुन का कोटिस धन्यवाद करते हैं और आज के कारेक्राम का समापन उससे पूर में निवेदन करना चाहता हूं शुब कामना परिवा परिवार का निरंतर विकास होता जा रहा है और निरंतर शुब कामना परिवार हमारे यहां बढ़ते जा रहे हैं शुब कामना परिवार का कोशा ज़क्त होने के नाते मैं उसकी इस पूरे वर्ष भर की जो प्रजगती है वो आपके सम्मुग रखना चाह रहा हूं गत वर्ष में लगबग 15,000 रुपए 500 रुपए हमने खर्च किये थे जो की पुरुसकार और प्रतिवेदन के माद्यम से और इसका हमने अर्जन किया है पूर्णे अर्जक परिवार बन जो पूरुसकार वित्रण कर रहे हैं इसमें ये भी हमने पूर्णे अर्जक परिवार बना करके ही इसमें एकतित किये हैं शुपकामना परिवार के लिए जो राष्टी और आजिव प्रांती कारिकार्णी होती है उनको 2100 रुपए की राष्टी से हम लोग आजिवन सज़ बनाते हैं और उसी से ये सारे कारिकर मुहमद चलाते हैं शुपकामना परिवार का एक मासिक पत्र स्वस्ती संदे जो मासिक प्रकारणी तोता है गुंजा दिदी उसमें काफी सहोग करती हैं और ये मासिक पत्र कोटा से प्रकाराणी होता है स्वध psychologist जैन इसके साथ प्रबन संपादक हैं और गत वर्ष सुक्वामना पर्जार के मासिक पत्र का प्रारम हो रही है इसमें परम संद्रक्षक श्री राजमल जी पाटोजी साहब और विकाद जी साहरनपुर को बनाया गया था अद्दक शीतल प्रशाज जी साहब रोणी और महामंत्री अनिल ठोरा कोशादक सुदेश जी जेहन को बनाया गया था यह बहुती सुन्दर तरीके से सुस्थी संदेश का प्रकाशन नियमित रूप से चल रहा है आप सभी से अनुरोद है कि सुस्थी संदेश पत्रिका के सदस्य बनके अपने घर पर जाज़ पूर्स में होने वाली सारी गतिविद्यू की जानकारी से अपडेट रहते रहें और सुस्थी संदेश के सदस्य बने माता जी के चर्णों में नियुदन करते हुए मैं नियुदन करता हूँ कि शुपकामना परिवार के चुनाओ गत तीन वर्ष पूए थे और हमारा कारी का लब समाप्त हो चुका है तो नए चुनाव करवाने के लिए हमें बताएं और नए चुनाव करवा करके और शुपकामना परिवार को नए लोगों के साथ काम करने के लिए इसी प्रकार से स्वस्ति संदेश का जो प्रकाशन कोटा से हो रहा है प्रकाशन भले कोटा से होता रहा है पर इसका संपाधन क कारी भी किसी अन्य को दे करके इस कारी को भी करवाने की प्रेड़ना दें यह मताजी थी नियुदन बंदा में मताजी बंदा में धन्यवाद नील जी आज का जो ये शुब कमना परिवार का नोवा राष्ट्य दिवेशन था मेरा सभी से निवेदन है कि बस मातर पांच का समयाब हमें और दे दे उसमें कार सजाओ परतियोगिता में दीदी को विजयताओं का नाम चेहन करने में बहुत कठिनाई आई क्योंकि सभी ने इतने सुन्दर कार बनाए हुए थे और यही कठिनाई आई है बंदरवार परतियोगिताओं के विजयताओं का चेहन करने क के लिए हम सब लोगों को परशानी आती है परती एक वर्स कि जब हम लोग स्रेश शाखा का प्रदर्शन कर जो होता है उनका किसके चैन करें सभी लोग इतना सुंदर प्रदर्शन यहां पर करते हैं सभी शाखा हैं अपने अपने छेत्र में शुबकामना परिवार के मासिक पूरे वर्ष भर में ना जाने कितने धार्मिक और सांस्कृति कारेक्रम सामाजी कारेक्रम में भाग लेती रहते हैं तो इन सब बातों को मद्द्र नजर रखते हुए हम आपसे हमेसा निमेदन करते हैं कि आप अपनी जो भी कतिवीदी हो उसकी सुचना भाई विकास जी क प्रुसकार वितरन रखते हैं पुर्ष इमारे राश्य रतक वालों के और से और हमारे जो राजिस्तान पर्देश के मंत्री हैं सेथि उनकी और से सामय रूप से दिये जा रहे हैं उनके लिए जोड़ार ताली आप लोग बजा दें और मेरा सभी से निमेदन भाई रिटेश जी जैन्स और आधर्निय श्री हरी सरिंगें जी से कर प्याएं और मंच पर सभी लोगों को जो हमारे आज के विजयता हैं को पुरुस जाएं सभी शान्त हो जाएं हाँ देवली वाले माता जी बोल रही दिजब तक सोई तो सोई ते रह जगा दिया तो खुद तो जागी है सबको जगा दिया उन्होंने लिखाय करने में भक्ति का माताओं में स्वस्ति का आज के दिवेशन में देवली की तरफ से बड़ा आज के दिवेशन में देवली की तक्ति का तर्फिका बड़ा ही महत्व जो और बालिया आप इनके लिए बजा दे जी जी बिल्कुल धन्यवाद आपका जो पूरे वर्ष बार स्रेस्ट प्रदर्शन रहा है उसमें मैं सरप्रतम तृत्या पुरुषकार के नाम की घोशना कर रहा हूँ कोटा विज्ञान नगर से सिद्ध साखा कोटा विज्ञान नगर से जोरदार तालिया आप इनके लिए बजा दे शिरीमती मंजू अजमेरा कर पे आ जाए अपने पूरी शाखा के सभी सदस्यों के साथ और और से सखाओं में जित्या पुस्कार प्राप्त किया है आप लोग बता सकते हैं किसने किया होगा दिग्गी की अरियंत साखा ने जोरदार ताली बजा दें आप इनके लिए डिग्गी की अरियंत साखा सिक्रपा करें आप सभी लोग दिग्गी की अरियंत साखा जिनोंने स्रेश साखाओं में जित्या पुस्कार प्राप्त किया है और प्रतम पुरुस्कार प्राप्त किया है आजाएं आप लोग दिग्गी वाले आजाएं आप लोग मंच खाली करते रहें साथ साथ जिनोंने पुरुस्कार ले लिया है मंच खाली करते रहें हाँ जी स्रेश सखाओं में पृतम पुरुस्कार प्राप्त किया है पूरे वर्ष बर में जो स्रेश्ट परदर्शन जो स्रेश्ट कार्य किया है बूंदी की उपाद्या इसाकान उनके जोरदार तालिया राजी भाई देखिए फोटो पूरा भारत वर्ष देख रहा है पूरे बारत नी पूरा विश्व देख रहा है इस कारेकरम को जोरदार तालिया आप लोगो इनके लिए बजा जे और जो यहां पर परदर्शन हुआ है आँ जो भक्ती परदर्शन यहां पर होएँ दूणी का सर्भी में दूनी का मनुष्य में गुणी का और स्वस्ति दाम में स्वस्ति बूशन माटा जी का बड़ा ही मात्व है जाए बो ने आए दण्यवाद आप सभी का जो आज यहाँ पर पुझे माता जी के पावन चर्णों में सभी लोगों ने अपनी भक्ती पूरवक्त विन्यांजली प्रस्तुत की उसमें स्रेश्ट परदर्शन जिसका रहा है स्रेश्ट परदर्शन जिसका रहा है दिग्गी हम सभी लोगों को माता जी को दीदी को सभी लोग कह रहें थे कैसे करें सभी साखाव ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है किन्तु फिर भी चेन करना होता है जोरदार ताली आप इन लोगों के लिए बजाते रहें और ये भावना भाएं कि इस बाहर का प्रतम पुरुसकार इनको मिला है अगली बाहर का प्रतम पुरुसकार हमको मिले जोरदार ताली बजाते हैं आप इन लोगों के लिए और इन पुरुसकारों के प्राइजों के ल जो हमारे राष्ट्रे सियोंजी का है महिला सियोंजी का शिरीमती सुनीता जी पाटनी उनके पूरे ग्रूप ने कर पे आएं और केकड़ी की समस्त शाखा जो भी हो यहाँ पर आजाएं प्रमीला जी सुनी शिरीमती सुनीता जी प्रमीला भावीत जी सभी लोग उपर आजाएं अपने पूरे ग्रूप के साथ और पुझे माता जी के पावन करकमलों से जित्य पुरुसकार क्राप्ट करें और तृत्य पुरुसकार के लिए हम बुला रहा हूँ आज के तृत्य पुरुसकार के लिए हम बुला रहा हूँ देवली की समझ साखाओं को सामूल ग्रूप से आ जाएं और आज के इसके कारे करम में स्रेश परदर्शन के लिए तित्रे पुस्कार प्राप करें देवली की समझ साखाओं सरवाधी कुपस्तिती किसी भी एक साखा की जो सरवाधी कुपस्तिती रही है मौवा की साखा जिसमें 30 अदस्य यहां पर थे जोरदार तालिया आप उनके लिए बजातें मौवा की साखा के लिए और यहां पर हो तो करपया अपना पुरुसकार भी प्राप्त कर ले सरवाधी को बसीती के लिए मेरा सभी से निवेदन कि जिन लोगों को पुरुसकार मिल गा है वोँ अध मोवा की साखा कोई है क्या कि मेरा यह जहां पर आवास पूछ रही हो मोवा की साखा यहां पर दो सिक्रता करें और इसके बाद जो आज के कारेक महुवा से कोई महुवा से आजा यहाब उपर आजा शिर्ता से लिकास की आगे महुवा वाले और आज की जो परतियों गिता थी बंदरवार सज्जा परतियों गिता बंदरवार सज्जा परतियों गिता उसके पुरुसकार को नाम मैं बाद में खोशित करूँगा उससे पूर्व सुधरसन सल चल स्वस्ती पुरुसकार ये पुरुषकार दो वर्सों से केकडी जा रहा था और इस बार इस पुरुषकार को प्राप्त करने का जो सुभाग्य प्राप्त हुआ है जहाजपुर को है जोरदार तालिया जहाजपुर वालों के लिए आप बजा दें जोरदार तालिया जहाजपुर वालों के लिए बजा दें अंतीमा भावी अंजु भावी त्यादी सभी अंतीमा भावी अंजु भावी सभी जो जहाजपुर के जो भी परतिनिधी यहां पर हो कर पे आ जाएं और स्वस्ति सुधरसंचल पुरुसकार प्राथ करें बंदरवार सज्जा परतियोगिता किन शब्दों में बताया जाए कि बंदरवार कितनी सुन्दर बनी है सभी परतियोगियों की उसके लिए बंदरवार सज्जा परतियोगता में तृत्य पुरुसकार प्राप्त कर रहे हैं बंदरवार सज्जा परतियोगता में तृत्य पुरुसकार प्राप्त कर रहे हैं जहाजपुर हाँ वो यहीं पर है मैंने इसलिए तृत्य से सुरू किया है जहाजपुर वाले जहाजपुर वाले जहाजपुर शुपकावना परिवार जोर्दार तालियां इनके लिए बजा दे दिदी से दिदी से निमेदन शालू प्रियंक और गुंजा दिदी से निमेदन कर प्याँ आ जाएं और बंदरवार परतियोगिता के लिए द्विट्य पुरुस्कार जामोली जामोली की शाखा ये यहाँ पर हो तो कर प्यासिकरता से आ जाएं और द्विट्य पुरुस्कार प्रुस्कार प्राप कर लें जामोली की शाखा ये यहाँ पर हो और परतम पुरुस्कार के लिए परतम पुरुसकार कौछ प्राप्ध कर सकता है यहां पर बैठें बता है परतम पुरुसकार देवली वाले थी शिखरताह से आजाएं देवली वाले जोर्दा और आपका नाम क्या है मोना बिलाला जी के लिए आप जोरदार ताली बजा दें उन्होंने पूरे ग्रूप को इतने अच्छे से तयार किया है और इतना अच्छा प्रजेंटेशन भी उन्होंने किया था मोना बिलाला इन सभी पूरे ग्रूप के लिए जोड़ार ताली बजादर पर्थम पुरुसकार के लिए इन लोगों को सभी को हार्दिक बढ़ाई जिन लोगों ने भी जो पुरुसकार प्राप किया उन सभी लोगों को हार्दिक बढ़ाई धन्यवाद आप सभी लोगों का धन्यवाद और पुज्जे माता जी के पावंचर्णम में निवेदन कि हैं पुज्जे माता जी आप अशिरवाद हम सभी पर बनाये हैं इसी पर्ड़ीवार रहे ताकि हम लोग हमारा परिवार और शुब कामने परिवार दिन परती दिन इसी परकार उचाहिया परात करता रहे हैं सभी से च्छमा यदि किसी का नाम यहां से नापू का रहा गया हो हमारे शुब कामने परिवार के व्यक्ति का या कोई सभी लोगों को पेक्षा रहती है कि मैं भी प्रतम आऊंगा मैं भी प्रतियों के दिन भाग ले रहा हूँ मुझे भी कुछ प्रुस्तार मिलेगा किन्तु संभावनाएं कम रहती है इस परकार की कि सभी को मिल पाए उन सभी से च्छमा हर्दे से और जो हमारी शुब कामना परिवार की मैला सेयों जी का है शिरीमती सुनिता जी पाट नित्यादी इस पूरे ग्रूप का बहुत बहुत धन्यवाद जहाजपुर से शुरीमती अंतीमा जी अंजु भावी का धन्यवाद मंदी निर्मान समीती के सभी सदस्यों का कोटिस धन्यवाद और आप सब लोग जो भी आपर पढ़ा रहे हैं आज के कारेकरम में जिनोंने भाग लिया है उन सभी का कोटिस धन्यवाद इसी ऐसा के साथ अब सभी लोगों को शुपकावना है कि अगले वर्स पूने आप से भेट होगी आप लोगों सभी से निमेदन हैं कि आप लोग जो भी कारेकरम अपने हाँ करते हैं चाहे हो शुपकावना परिवार का पार्ट हो कोई सांस्कृति कारेकरम हो धार्मी कारेकरम हो सामाजी कारेकरम हो उसकी सुचना भाई विकास जी को वाटसप के माद्यम से वश्या दे दे 8410 84101 विकास भाई का नमबर है इनको आप सुचना है लगातार करते रहें धन्यावाद आप सभी का कि अछानी दन्यवाद सुरेंदर भाईया और पुरी राष्ट्य कारेकरम一次 का सुच्च कामना परीवार की राष्ट्य कारम्यट बाज़िय और लगातार चार वर्ष और 4830 कारिवाव चैन्ड़ों मरें सवाज्च पूल में तैस्ति द्धाम पर सुच्चछा समस्च Emma आगदाशन हम सबको मिलता है और आप निश्वारत रूप से इस प्रकार से विए कितने वर्सु से सेवा नौवा दिवेशन है इतने वर्सु से आप सेवा कर रहे हैं एक बार जोड़ा तालिया पूरी राष्टिय गारे कारने के लिए ही सहारनपूर पर रह करके और इतना अ दूर स्वरू के माधिन से आज इस पूरे कारे करम में चार चान लगा दिये हैं पृती जेन जबलपूर से शंगीत कार मुजिशन पृती जेन जबलपूर से पढ़ारे तुझा मादर से आशिरवाद बात करे और दिट्खेत्रकर में टिक्योर से आपका स्वागत हो ही नं येदि किसी साखा की गिप्ट रह गई हो गोष्णा हुई हो यहां से और उनको गिप्ट नहीं मिली है तो यहां से गिप्ट प्राप्ट करने विकास भया से आए प्रीती जी जबलपुर से इसके अलावा जिनका सहोगरा है कमल साउंड देवली का कमल जी जेन देवली से जिन कब भात आभाद, साहद उबाद, अभिनन्दन, शे बजी दोनु बशल दोनु दै के रहान हो जाएगी वैं पर के जॉप सबसे पहले भोजन काहाई आप लोग सो भी वोजन कामरें कोटा की जो बशते है आरती के बाद प्रस्तन करेंगी यहां से 11 से 11 औरaran 수 जो है और और उनके सभी पुन्यार जग परिवारों का में तीक शे तक में टिक वर से हार दिखा दिख्षा अगा तब इनन करता हूं कोटा से जो ग्यारा बसे आई है हाँ जी बेवली से जो बसे आई है ठीक शे बजे आपकी दोनु बसे रवान हो जाएगी आप सभी भोजन कर ले नहीं तो आपको छोड़के चले जाएगे कोटा से जो आज स्वस्ती के दाम अधिविशन में जो यहां पर ग्यारा बसे आई है आर्थी के पश्षाथ यहां से रवाना हो जाएगी आप सभी से मेरे निवेदे ने जिस बस में जहां के लोग बेट के आएए उस पर नमबर लिखा हुआ है उसी में बेट जाएए बस सामने रोड पे जो स्वस्ती राम के सामने जो रोड है वहां पर लगा दी गई है जिस बस में उसी इसाप से वहां पर बेट जाएए आर् जो देवली से दो पसे आई है वो भी आर्ति के पशाथ यहां से रवाना होगी आप सभी मेरी बातों को द्यान से सुन ले कोटा से आई 11 पसे देवली से आई 2 पसे आर्ति के पशाथ यहां से रवाना होगी आप से मेरा निवेदन है जिस बस में जो मेंबर बेटके आया है उसी देव बस में बेटके नहीं है